नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel the power of Om पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की इच्छा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। जय श्री राम। इस दिन पड़ रहा है सावन के अधिक मास का प्रदोष व्रत। यहां जानिए पूजा विधि और महत्व। भगवान शिव को सावन माह और प्रदोष व्रत दोनों ही अत्यंत प्रिय हैं। इस बार सावन में अधिक मास की स्थिति होने के कारण दो की जगह चार प्रदोष व्रत रखे जाएंगे। गह चार प्रदोष व्रत रखे जाएंगे। सावन का तीसरा प्रदोष व्रत तेरह अगस्त को है। यह प्रदोष व्रत रविवार के दिन होने के कारण रवि प्रदोष व्रत कहलाएगा। प्रदोष व्रत में संध्या के समय भगवान शंकर की विधि विधान से पूजा की जाती है। आइए जानते हैं कब रखा जाएगा सावन अधिक मास का पहला प्रदोष व्रत, शुभ मुहूर्त और महत्व। कब है प्रदोष व्रत? हिंदू धर्म के पंचांग के अनुसार सावन अधिक मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी यानी तेरहवीं तिथि को प्रदोष व्रत रखा जाएगा। इस बार यह तिथि तेरह अगस्त सुबह आठ बजकर उनतीस मिनट से चौदह अगस्त को सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट तक है। तेरह अगस्त रविवार को सावन अधिक मास का प्रदोष व्रत है। इस दिन संध्या में सात बजकर तीन मिनट से रात नौ बजकर बारह मिनट तक शिव पूजा का शुभ समय है। प्रदोष व्रत का महत्व। तेरह अगस्त को रविवार को प्रदोष व्रत आने के कारण यह रवि प्रदोष है। प्रदोष व्रत में विधि विधान से महादेव की पूजा से जातक को भय और रोगों से छुटकारा मिल जाता है। जीवन में सुख और सौभाग्य की वृद्धि होती है। इस दिन महादेव के जलाभिषेक से समस्त पापों से छुटकारा दिलाने की शक्ति होती है। कब करें प्रदोष व्रत में पूजा? प्रदोष का व्रत रखने के लिए व्रती को सुबह स्नान के बाद शिव भगवान का स्मरण कर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसकी पूजा संध्या के समय होती है। पहले प्रारंभिक पूजा में माता पार्वती, भगवान गणेश, भगवान कार्तिकेय और नंदी के साथ भगवान शंकर की पूजा करनी चाहिए। उसके बाद आह्वाह कर कलश स्थापित करें। जल से भरे कलश कमल की आकृति बनाकर को दुर्वा पर स्थापित करें। अनुष्ठान के बाद प्रदोष कथा या शिव पुराण सुनना चाहिए। नोट: यहां दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। The power of Om channel इसकी पुष्टि नहीं करता है।